नमस्कार दोस्तों, Gurukul Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए current affairs 2020 के Top 100 क्वेश्चंस लेके आए हैं, जो आपके आने वाले हर एग्जाम्स जैसे railway group D, NTPC, SSC, CGL, CPO, MTS, CSL, DRDO, MTS, Delhi police, state police, clerk, patwari, ग्राम सेवक, यूपी पुलिस, यूपी लेखपाल, राजस्थान पुलिस पटवार, C TET, S TET, R TET, MP TET या फिर कोई फोर्स एग्जाम है या फिर बैंकिंग का एग्जाम है, फिर पीएसएस का एग्जाम है, सभी एग्जाम्स के लिए ये क्वेश्चंस बहुत ही फायदेमंद रहने वाले हैं, बहुत ही यूजफुल रहने वाले। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और आपसे रिक्वेस्ट है प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में जोड़ दें ताकि जो भी आपके डाउट है साथ में ही क्लियर होते चले जाएं। और फ्रेंड्स अंत में बताएं कितने क्वेश्चन आपने अटेंड किए और कितने क्वेश्चन आपने सही किए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करें। तो फ्रेंड्स चलेगा क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय मूल के डॉक्टर ने आउटस्टैंडिंग यंग पर्सन अवार्ड 2020 जीता है? किसने जीता है? जीता है फ्रेंड्स किसने? जयजिनी वर्गीज ने जीता है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट आंसर पर जयजिनी वर्गीज। जयजिनी वर्गीज ने याद रखना आउटस्टैंडिंग यंग पर्सन अवार्ड 2020 जीता है, सी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य की पहले गृह मंत्री नैनी नरसिम्हा रेड्डी का निधन हुआ है? किस किस राज्य के? तेलंगाना राज्य के पहले गृह मंत्री नैनी नरसिम्हा रेड्डी का हाल ही में निधन हुआ है। ए हो जाएगा राइट आंसर तेलंगाना। नेक्स्ट, हाल ही में नासा ने किस किसे चंद्रमा पर सेलुलर नेटवर्क बनाने हेतु एक भागीदार के तौर पर चुना है? किसको चुना है? नोकिया को चुना है जी नासा ने चंद्रमा पर सेलुलर नेटवर्क बनाने हेतु भागीदार के तौर पर। ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर यहां पर नोकिया। चलिएगा अगला क्वेश्चन देखिए, कौन व्यक्ति हाल ही में सोलोमन द्वीप समूह में भारत के अगले उच्चायुक्त नियुक्त किए गए हैं? किसको नियुक्त किया गया है? सुशील कुमार सिंघल को किया गया है। ठीक है, बी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व डॉक्टर विजय लक्ष्मी रमनन का निधन हुआ है, वह कौन थी? फ्रेंड्स स्पीड टेस्ट है, रिवीजन टेस्ट कम टाइम में ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पे करवाने वाले हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, भारतीय वायुसेना की पहली महिला अधिकारी थी डॉक्टर विजय लक्ष्मी रमनन, जिनका हाल ही में निधन हुआ है। ए ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट, हाल ही में किस राज्य में भारत किस राज्य में भारत में पहली बार हींग की खेती की गई है? किस राज्य में की गई है? हिमाचल प्रदेश में पहली बार हींग की खेती की गई है, ठीक है ना, अपने भारत में। ऑप्शन नंबर डी होगा राइट आंसर, हिमाचल प्रदेश। देखिए नेक्स्ट है, किस बैंक ने हाल ही में व्हाट्सएप पर अपनी बैंकिंग सेवाएं शुरू की हैं? तो ये शुरू की है आईडीबीआई बैंक ने। तो बी हो जाएगा राइट आंसर। किसने की है? आईडीबीआई बैंक ने हाल ही में व्हाट्सएप पर अपनी बैंकिंग सेवाएं शुरू की हैं, तो बी हो जाएगा जी राइट आंसर यहाँ पर आईडीबीआई। ठीक है, देखिए नेक्स्ट है, हाल ही में जारी एशिया पावर इंडेक्स 2020 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? कौन सा स्थान मिला है? चौथा स्थान मिला है। कौन सा? चौथा। सी हो जाएगा राइट आंसर पे चौथा स्थान मिला है, ठीक है ना, एशिया पावर इंडेक्स 2020 में भारत को। नेक्स्ट है, हाल ही में किस देश के क्रिकेटर उमर गुल ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लिया है? किस किस देश के? पाकिस्तान के क्रिकेटर उमर गुल ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लिया है। बी हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पर पाकिस्तान। नेक्स्ट है, हाल ही में कौन 200 आईपीएल मैच खेलने वाले पहले खिलाड़ी बने हैं? कौन बने हैं? महेंद्र सिंह धोनी बने हैं 200 आईपीएल मैच खेलने वाले पहले खिलाड़ी, तो भी होगा right answer Mahendra Singh Dhoni. Next है, हाल ही में कौन राष्ट्रीय आईडी योजना के तहत फेस स्कैन करने वाला पहला देश बना है? तो फ्रेंड्स सिंगापुर बना है राष्ट्रीय आईडी योजना के तहत फेस स्कैन करने वाला पहला देश। डी होगा राइट आंसर सिंगापुर। देखिए नेक्स्ट है, कौन व्यक्ति हाल ही में इंडियन बैंक्स एसोसिएशन के नए अध्यक्ष बने हैं? तो राजकिरण राय को इंडियन बैंक एसोसिएशन का नया अध्यक्ष बनाया गया है। सी होगा राइट आंसर पे राजकिरण राय। नेक्स्ट, किस भारतीय ने हाल ही में छप्पनवें wild life photographer of the year का पुरस्कार जीता है? किसने? ऐश्वर्या श्रीधर ने जीता है छप्पनवें wild life photographer of the year का पुरस्कार। डी होगा राइट आंसर पे ऐश्वर्या श्रीधर। नेक्स्ट है, कौन व्यक्ति हाल ही में दिल्ली एवं जिला क्रिकेट संघ के नए अध्यक्ष बने हैं? कौन बने हैं? रोहन जेटली बने हैं दिल्ली एवं जिला क्रिकेट संघ के नए अध्यक्ष। बी हो जाएगा राइट आंसर पे रोहन जेटली। नेक्स्ट है, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में महिला सुरक्षा के लिए मिशन शक्ति की शुरुआत की है? किस राज्य की सरकार ने की है? उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार ने की है महिला सुरक्षा के लिए मिशन शक्ति की शुरुआत। सी होगा राइट आंसर उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट है, कौन व्यक्ति हाल ही में यूनेस्को में भारत के अगले स्थायी प्रतिनिधि नियुक्त किए गए हैं? कौन किए गए हैं? विशाल वी शर्मा किए गए हैं। तो सी होगा राइट आंसर भी यहाँ पर विशाल वी शर्मा। नेक्स्ट है, हाल ही में किसे अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ का अंतरिम अध्यक्ष नियुक्त किया गया? किसको किया है? मिशेल ईरानी को नियुक्त किया गया है अंतर्राष्ट्रीय भारोत्तोलन महासंघ का अंतरिम अध्यक्ष। डी हो जाएगा राइट आंसर मिशेल ईरानी। नेक्स्ट है, चलेगा देखिए, हाल ही में कौन हाफ मैराथन चैंपियनशिप गडीनिया 2020 की ब्रांड एम्बेसडर बनी है? कौन बनी है?
कॉन्स्टेंटिना डेटा बने हैं। तो बी हो जाएगा यहाँ पर हमारा आंसर कॉन्स्टेंटिना डेटा। देखिए नेक्स्ट चलेगा, हाल ही में जारी ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2020 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? कौन सा स्थान मिला है? चौरानवेवां स्थान मिला है। ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर यहाँ पे नाइन्टी फोर्थ। ठीक है, देखिए नेक्स्ट, प्रतिवर्ष विश्व खाद्य दिवस कब मनाया जाता है? जी फ्रेंड्स 16 अक्टूबर को मनाया जाता है। प्रतिवर्ष विश्व खाद्य दिवस ए होगा राइट आंसर 16 अक्टूबर। देखिए नेक्स्ट है, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में सरकारी नौकरियों में महिलाओं को 33% आरक्षण को मंजूरी दी है? बिल्कुल पंजाब राज्य की सरकार ने दी है। सी होगा राइट आंसर पंजाब। नेक्स्ट है चलेगा, देखिए हाल ही में किस देश के पूर्व क्रिकेटर जॉन रीड का निधन हुआ है? बिल्कुल न्यूजीलैंड के पूर्व क्रिकेटर जॉन रीड का निधन हुआ है हाल ही में। ए होगा राइट आंसर न्यूजीलैंड। नेक्स्ट चलेगा, प्रतिवर्ष विश्व छात्र दिवस किन के जन्मदिन पर मनाया जाता है? किन के जन्मदिन पर? एपीजे अब्दुल कलाम के जन्मदिन पर हर वर्ष विश्व छात्र दिवस मनाया जाता है। तो फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी रहेगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट है, किस देश ने हाल ही में दुष्कर्म पीड़िता की दुष्कर्म पीड़िताओं की मौत पर दोषियों को मृत्युदंड देने का फैसला किया है? तो ये क्या है? बांग्लादेश ने, यानी बी होगा राइट आंसर बांग्लादेश। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष विश्व मानक दिवस कब मनाया जाता है? अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे ताकि कुछ लोग और यहाँ आएँ और अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ाएं। क्वेश्चन दिया कि प्रतिवर्ष विश्व मानक दिवस कब मनाया जाता है? जी 14 अक्टूबर को मनाया जाता है। प्रतिवर्ष विश्व मानक दिवस सी हो जाएगा राइट आंसर 14 अक्टूबर को, ठीक है ना। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलेगा, देखिए हाल ही में कौन टी ट्वेंटी क्रिकेट में दस हजार रन बनाने वाले पहले एशियाई खिलाड़ी बने हैं? कौन बने हैं? शोएब मलिक। कौन बने? शोएब मलिक बने हैं। पाकिस्तान के cricketer Shoaib Malik T twenty cricket में दस हजार रन बनाने वाले पहले एशियाई खिलाड़ी बने हैं। सी हो जाएगा राइट आंसर शोएब मलिक, ठीक है। देखिए नेक्स्ट है, हाल ही में भारतीय खिलाड़ी कार्लटन चैपमैन का निधन हुआ है, वह किस खेल से संबंधित थे? किस खेल से? फुटबॉल से संबंधित थे। ए होगा राइट आंसर फुटबॉल। चलेगा देखिए नेक्स्ट है, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में एक mobile water testing laboratory van शुरू की है? किसने की शुरू? हरियाणा की सरकार ने, याद रखना, mobile water testing laboratory van शुरू की है। बी रहेगा राइट आंसर। नेक्स्ट चलेगा, हाल ही में कौन पूरी तरह से डिजिटल हाईटेक क्लासरूम वाला भारत का प्रथम राज्य बना है? तो फ्रेंड्स ये बना है केरल। केरल बना है पूरी तरह से डिजिटल हाईटेक क्लासरूम वाला भारत का प्रथम राज्य। डी रहेगा राइट आंसर केरल। नेक्स्ट है चलेगा, पीएम मोदी ने हाल ही में किनके सम्मान में सौ रुपये का सिक्का जारी किया है? किनके सम्मान पर किया है? विजया राजे सिंधिया के सम्मान में सौ रुपये का सिक्का जारी किया है। तो सी होगा फ्रेंड्स राइट आंसर। तो फ्रेंड्स आपके लिए यहाँ पर एक क्वेश्चन होमवर्क के लिए है, तो आप लोग बताएंगे विजया राजे सिंधिया कौन है? विजया राजे सिंधिया कौन है? ये आपके लिए होमवर्क के लिए क्वेश्चन है। प्लीज कमेंट बॉक्स में इस क्वेश्चन का आंसर जरूर देना। नेक्स्ट है, हाल ही में किसे भारतीय बैडमिंटन ब्रांड ट्रांसफॉर्म के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है? किसको किया गया है? चेतन आनंद को किया गया है, ठीक है ना, भारतीय बैडमिंटन ब्रांड ट्रांसफॉर्म के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में। डी होगा राइट आंसर पर चेतन आनंद। नेक्स्ट, हाल ही में किन दो व्यक्तियों को अर्थशास्त्र के क्षेत्र में वर्ष 2020 का नोबेल पुरस्कार मिला है? किसको मिला है? पॉल आर मिलग्रोम और रॉबर्ट बी विल्सन को मिला है। सी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, किस रेसर ने हाल ही में एफिल ग्रांड प्रिक्स 2020 जीती है? तो किसने जीती है? याद रखना लुइस हैमिल्टन ने। किसने? लुइस हैमिल्टन ने। बी रहेगा फ्रेंड्स राइट आंसर, ठीक है। देखिए नेक्स्ट, किस खिलाड़ी ने फ्रेंच ओपन 2020 में पुरुष सिंगल का खिताब जीता है? तो ये राफेल नडाल ने जीता। किसने? राफेल नडाल ने जीता है फ्रेंच ओपन 2020 में पुरुष सिंगल का खिताब। डी होगा राइट आंसर राफेल नडाल, ठीक है। नेक्स्ट है, हाल ही में कौन ग्रामीण क्षेत्रों में 100% नल जल मुहैया कराने वाला भारत का पहला राज्य बना है? कौन बना है? गोवा बना है पहला राज्य। ऑप्शन नंबर सी होगा राइट आंसर गोवा। नेक्स्ट है, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में मुख्यमंत्री सौर स्वरोजगार योजना शुरू की है? तो ये की है उत्तराखंड की सरकार ने की है मुख्यमंत्री सौर स्वरोजगार योजना शुरू। तो बी होगा राइट आंसर उत्तराखंड, ठीक है। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस कब मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स 10 अक्टूबर को मनाया जाता है प्रतिवर्ष विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस, यानी ए हो जाएगा राइट आंसर 10 अक्टूबर को। नेक्स्ट चलेगा, प्रतिवर्ष विश्व दृष्टि दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष विश्व दृष्टि दिवस कब मनाया जाता है? अक्टूबर महीने के दूसरे गुरुवार को मनाया जाता है। ए होगा राइट आंसर पर अक्टूबर महीने के दूसरे गुरुवार को, ठीक है। नेक्स्ट, हाल ही में कौन युद्ध सेवा मेडल पाने वाले भारत की पहली महिला बनी है? तो फ्रेंड्स मिंटी अग्रवाल बनी है युद्ध सेवा मेडल पाने वाली भारत की पहली महिला। ऑप्शन नंबर डी होगा राइट आंसर यहाँ पर मिंटी अग्रवाल। नेक्स्ट लेगा, किस संगठन को शांति के क्षेत्र में वर्ष 2020 का नोबेल पुरस्कार मिला है? तो फ्रेंड्स वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को मिला है शांति के क्षेत्र में वर्ष 2020 का नोबेल पुरस्कार, यानी बी होगा राइट आंसर। चलेगा, देखिए नेक्स्ट, कौन व्यक्ति हाल ही में जॉर्डन के नए प्रधानमंत्री बने हैं? जॉर्डन के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? बिसर अल खसावनेह बने हैं। बी हो जाएगा friends right answer, Bisher Bisher Al Khasawneh, B रहेगा फ्रेंड्स राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, प्रतिवर्ष विश्व डाक दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष विश्व डाक दिवस कब मनाया जाता है जी? 9 अक्टूबर को प्रतिवर्ष विश्व डाक दिवस मनाया जाता है। सी हो जाएगा राइट आंसर 9 अक्टूबर को। देखिए नेक्स्ट है, हाल ही में किसे साहित्य के क्षेत्र में वर्ष 2020 का नोबेल पुरस्कार मिला है? तो ये मिला है लुइस ग्लिक को मिला है साहित्य के क्षेत्र में वर्ष 2020 का नोबेल पुरस्कार। डी होगा फ्रेंड्स राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, कौन व्यक्ति हाल ही में आरबीआई के नए डिप्टी गवर्नर बने हैं? एम राजेश्वर राव को बनाया गया है आरबीआई का नया डिप्टी गवर्नर। बी रहेगा यहां पर राइट आंसर। देखिए देखिए इस क्वेश्चन में दिया है कि हाल ही में 8 अक्टूबर 2020 को भारतीय वायुसेना ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? कौन सा? 88वां स्थापना दिवस मनाया है 8 अक्टूबर 2020 को भारतीय वायुसेना ने। बी होगा फ्रेंड्स राइट आंसर 88वां स्थापना दिवस। नेक्स्ट है, हाल ही में किन दो वैज्ञानिकों को रसायन के क्षेत्र में वर्ष 2020 का नोबेल पुरस्कार मिला है? किसको मिला है? इमैनुअल चार्पियर और जेनिफर ए डोडना को, यानी फ्रेंड्स बी होगा राइट आंसर इमैनुअल चार्पियर और जेनिफर ए डोडना को। ठीक है, देखिए नेक्स्ट है, चलेगा, प्रतिवर्ष विश्व कपास दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष विश्व कपास दिवस मनाते हैं 7 अक्टूबर को, 7 अक्टूबर को, यानी बी होगा राइट आंसर यहां पर 7 अक्टूबर। नेक्स्ट है, हाल ही में किसे भारतीय स्टेट बैंक के नए चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है? तो दिनेश खारा को किया गया है, याद रखना, भारतीय स्टेट बैंक यानी एसबीआई के नए चेयरमैन के रूप में। डी होगा right answer Dinesh Khara. Next है, कौन व्यक्ति हाल ही में नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के नए महानिदेशक नियुक्त किए गए हैं? कौन किए गए हैं?
एम ए गणपति को किया गया है जी नागरिक उड्डयन सुरक्षा ब्यूरो के नए महानिदेशक के रूप में नियुक्त। ऑप्शन नंबर सी होगा फ्रेंड्स राइट आंसर। नेक्स्ट है, हाल ही में किन तीन वैज्ञानिकों को भौतिकी के क्षेत्र में वर्ष 2020 का नोबेल पुरस्कार मिला है? किसको मिला है? रोजर पेनरोज, रेनहार्ड गेंजेल और एंड्रिया गीज को मिला है जी। याद रखना, भौतिकी के क्षेत्र में वर्ष 2020 का नोबेल पुरस्कार ए हो जाएगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट है चलेगा, प्रतिवर्ष विश्व आवास दिवस कब मनाया जाता है? विश्व आवास दिवस प्रतिवर्ष कब मनाते हैं? अक्टूबर महीने के पहले सोमवार को मनाते हैं। अक्टूबर महीने के पहले सोमवार को, यानी ए हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, हाल ही में किस भारतीय उद्योगपति को Indo American chamber of commerce ने लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया है? किसको किया है? रतन टाटा को किया गया है। तो बी हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पर रतन टाटा। ठीक है, नेक्स्ट है चलेगा, देखिए किस राज्य की सरकार ने हाल ही में प्रदूषण विरोधी अभियान युद्ध प्रदूषण के विरुद्ध शुरू करने की घोषणा की है? तो किसने की है? ये कि दिल्ली की सरकार ने। बी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट, हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व विशाल आनंद का निधन हुआ है, वह कौन थे? कौन थे? विशाल आनंद एक अभिनेता थे। क्या थे? एक अभिनेता, यानी ए हो जाएगा राइट आंसर। देखिए आगे है, हाल ही में किन तीन वैज्ञानिकों को चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया है? चिकित्सा के क्षेत्र में किन तीन वैज्ञानिकों को नोबेल पुरस्कार दिया गया है? Harvey J Alter, Michael Houghton और चार्ल्स एम राइस को पुरस्कार दिया गया है, नोबेल पुरस्कार चिकित्सा के क्षेत्र में। तो बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, हाल ही में प्रसिद्ध व्यक्तित्व मिष्टी मुखर्जी का निधन हुआ है, वह कौन थी? कौन थी? एक अभिनेत्री थी, यानी ए होगा राइट आंसर अभिनेत्री। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष विश्व शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष विश्व शिक्षक दिवस मनाते हैं पाँच अक्टूबर को। कब मनाते हैं? पाँच अक्टूबर को मनाते हैं। ए होगा राइट आंसर पाँच अक्टूबर। नेक्स्ट है, भारत ने तीन अक्टूबर 2020 को किस मिसाइल के नए संस्करण का सफल परीक्षण किया है? किसका? सूर्य का। क्या? किसका? सूर्य का। तो बी होगा राइट आंसर सूर्य। नेक्स्ट है, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में सड़क मरम्मत के लिए पथश्री अभियान शुरू किया है? तो ये क्या है? पश्चिम बंगाल की सरकार ने हाल ही में सड़क मरम्मत के लिए पथश्री अभियान शुरू किया है। सी हो जाएगा राइट आंसर पश्चिम बंगाल।
नेक्स्ट है, हाल ही में किसे कंबोडिया में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है? तो याद रखना देवयानी खोबरागड़े को, देवयानी खोबरागड़े को कंबोडिया में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है। डी होगा राइट आंसर देवयानी खोबरागड़े। देखिए नेक्स्ट है, कौन व्यक्ति हाल ही में कुवैत के नए शासक बने हैं? कुवैत के नए शासक कौन बने हैं? शेख नवाफ बने हैं। तो बी रहेगा राइट आंसर, कुवैत के नए शासक बने शेख नवाफ। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष 2 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस किस व्यक्ति के जन्मदिन पर मनाया जाता है? किसके जन्मदिन पर मनाते हैं? महात्मा गांधी के जन्मदिन पर अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया जाता है। बी हो जाएगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस कब मनाया जाता है जी? 1 अक्टूबर को मनाते हैं। प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस 1 अक्टूबर को मनाया जाता है। बी होगा राइट आंसर 1 अक्टूबर। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध दिवस कब मनाया जाता है? कब मनाते हैं? 1 अक्टूबर को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध दिवस। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा जी राइट आंसर। नेक्स्ट है, हाल ही में कितने वैज्ञानिकों को शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार 2020 दिया गया है? कितने वैज्ञानिकों को? 14 वैज्ञानिकों को शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार 2020 दिया गया है। बी हो जाएगा फ्रेंड्स राइट आंसर। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष कितने वर्ष से कम आयु के भारतीय वैज्ञानिकों को शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया जाता है? तो फ्रेंड्स 45 इयर्स, 45 वर्ष से कम आयु के भारतीय वैज्ञानिकों को शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया जाता है। सी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, कौन व्यक्ति हाल ही में भारतीय फिल्म एंड टेलीविजन संस्थान सोसाइटी के नए अध्यक्ष बने हैं? तो शेखर कपूर बने हैं जी हाल ही में भारतीय फिल्म टेलीविजन संस्थान सोसाइटी के नए अध्यक्ष। सी हो जाएगा राइट आंसर पर शेखर कपूर। नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र ने हाल ही में किस अभिनेता को ह्यूमैनिटेरियन, ह्यूमैनिटेरियन एक्शन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो सोनू सूद को किया गया है, याद रखना, सम्मानित ह्यूमैनिटेरियन एक्शन अवार्ड से। डी हो जाएगा राइट आंसर पर सोनू सूद। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष 30 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस किस व्यक्ति की पुण्यतिथि पर मनाया जाता है? किसकी पुण्यतिथि पर? तो फ्रेंड्स सेंट जेरोम की पुण्यतिथि पर अंतर्राष्ट्रीय अनुवाद दिवस मनाया जाता है प्रतिवर्ष 30 सितंबर को। बी ऑप्शन हो जाएगा राइट आंसर पे सेंट जेरोम। नेक्स्ट है, कौन व्यक्ति हाल ही में खादी और ग्रामोद्योग आयोग के नए सलाहकार नियुक्त किए गए हैं? जी फ्रेंड्स कौन? सुनील सेठी को हाल ही में खादी और ग्रामोद्योग आयोग के नए सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है। सी हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पर सुनील सेठी। देखिए नेक्स्ट है, हाल ही में किसे वर्ष 2020-21 के लिए लता मंगेशकर अवार्ड दिया गया है? 2020-21 के लिए किस 2020-21 के लिए किसको लता मंगेशकर अवार्ड दिया है? तो ये उषा मंगेशकर को दिया गया है। डी होगा राइट आंसर उषा मंगेशकर। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य की पूर्व महिला मुख्यमंत्री सैयदा अनवरा तैमूर का निधन हुआ है? किस राज्य की पूर्व महिला मुख्यमंत्री? असम राज्य की पूर्व महिला मुख्यमंत्री सैयदा अनवरा तैमूर का हाल ही में निधन हुआ है। ए होगा राइट आंसर। देखिए नेक्स्ट है, कौन व्यक्ति हाल ही में telecom regulatory authority of India के नए चेयरमैन बने हैं? तो फ्रेंड्स कौन बने हैं? पीडी वाघेला बने हैं। डी हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पर पीडी वाघेला। देखिए नेक्स्ट है, AIFF अवार्ड 2020 में किसको women's player of the year पुरस्कार के लिए चुना गया है? AIFF award 2020 all India football federation award 2020 में किसको women's player of the year women's player of the year पुरस्कार के लिए चुना गया है? संजू यादव को चुना गया है, यानी बी होगा right answer Sanju Yadav. Next है AIFF all India football federation award 2020 में किसी men's footballer of the year पुरस्कार के लिए चुना गया है? किसको चुना है? गुरप्रीत सिंह को चुना गया है। जी फ्रेंड्स सी होगा राइट आंसर गुरप्रीत सिंह। देखिए नेक्स्ट है, हाल ही में किसे अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट की नई न्यायाधीश के रूप में नामित किया गया है? किसको किया है? एमी कोनी बैरेट को किया गया है। अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट के नई न्यायाधीश के रूप में नामित भी होगा right answer Amy Coney Barrett. देखिए नेक्स्ट है, हाल ही में किसे भारतीय महिला क्रिकेट टीम की मुख्य चयनकर्ता के रूप में नियुक्त किया है? तो फ्रेंड्स ये नियुक्त किया गया है नीतू डेविड को। सी हो जाएगा राइट आंसर नीतू डेविड। देखिए नेक्स्ट है, हाल ही में किसने F one Russian grand prix 2020 का खिताब जीता है? किसने जीता है? वाल्टेरी बोटास ने जीता है। जी फ्रेंड्स सी होगा राइट आंसर वाल्टेरी बोटास। देखिए नेक्स्ट है, भारतीय नौसेना ने एक एंटी शिप मिसाइल का सफल परीक्षण किस आईएनएस से किया है? तो फ्रेंड्स ये क्या है? आईएनएस प्रबल से किया है। डी होगा राइट आंसर आईएनएस प्रबल। आईएनएस क्या होता है? Indian navy ship. Indian navy ship Prabal भारतीय नौसेना की मिसाइल नौका का नाम है। ठीक है, याद रखना, ऑप्शन नंबर डी होगा राइट आंसर। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य में पहली बार सी प्लेन सेवा शुरू की गई है? तो ये की गई है गुजरात राज्य में। तो डी हो जाएगा राइट आंसर गुजरात। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए नेक्स्ट, आईपीएल के तेरहवें सीजन में किस आईपीएल टीम के गेंदबाज मोहम्मद सिराज एक मैच में दो मेडन ओवर फेंकने वाले पहले गेंदबाज बन गए? कौन, किस टीम के? रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु के तेज गेंदबाज मोहम्मद सिराज एक मैच में दो मेडन ओवर फेंकने वाले पहले गेंदबाज बन गए हैं। डी हो जाएगा जी राइट आंसर। नेक्स्ट है, हाल ही में कौन सा राज्य एनीमिया एनीमिया मुक्त भारत अभियान में शीर्ष स्थान पर रहा है? अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर कर देंगे जी। हाल ही में कौन सा राज्य एनीमिया मुक्त भारत अभियान में शीर्ष स्थान पर रहा है? तो ये रहा है हरियाणा। कौन सा रहा है जी? हरियाणा रहा है। ये हो जाएगा राइट आंसर हरियाणा। नेक्स्ट है, विश्व हिम तेंदुआ दिवस कब मनाते हैं? विश्व हिम तेंदुआ दिवस 23 अक्टूबर को मनाया जाता है। सी होगा राइट आंसर 23 अक्टूबर। नेक्स्ट है, हाल ही में केंद्र सरकार ने कहां पर पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ नवासी को लागू करने की मंजूरी दे दी है? कहां पर? जम्मू कश्मीर में, यानी बी होगा right answer Jammu Kashmir. Next है चलेगा, हाल ही में एलजी इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? कौन बने हैं? लुइस हैमिल्टन को हाल ही में एलजी इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी का नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। तो बी होगा right answer Lewis Hamilton. Next, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने ग्रामीण क्षेत्रों के माइक्रो एटीएम सेवा शुरू की है? तो फ्रेंड्स ये की है मेघालय में। कहाँ की है? मेघालय में की है। ऑप्शन नंबर बी होगा राइट आंसर मेघालय। मेघालय, मेघालय के सीएम कौन है? कोनराड संगमा। कोनराड संगमा सीएम है, याद रखना मेघालय राज्य के। नेक्स्ट, हाल ही में पार्ले एग्रो कंपनी के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? कौन बने हैं जी? याद रखना Priyanka Chopra. Option number C होगा right answer. Parle agro company खाने पीने का सामान बनाते जैसे पार्ले जी बिस्किट फ्रूटी। ठीक है, चलेगा फिर देखिए नेक्स्ट, हाल ही में किसने ई धरती जियो पोर्टल को लॉन्च किया है? किसने किया है? हरदीप सिंह पुरी ने किया है, याद रखना। किसने किया है? हरदीप सिंह पुरी ने हाल ही में ई धरती जियो पोर्टल को लॉन्च किया है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर। हरदीप सिंह पुरी हमारे देश के केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्री हैं। नेक्स्ट चलिए, हाल ही में टाटा कम्युनिकेशन कंपनी के नए सीएफओ कौन बने हैं? सीएफओ चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर कौन बने हैं? कबीर अहमद शाकिर बने हैं, यानी बी होगा राइट आंसर कबीर अहमद शाकिर। देखिए आगे, किसने विश्व बैंक अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की वार्षिक बैठक 2020 को वर्चुअल माध्यम से संबोधित किया है? किसने किया है? डॉक्टर हर्षवर्धन ने किया है। बी हो जाएगा राइट आंसर यहां पर डॉक्टर हर्षवर्धन। नेक्स्ट है, हाल ही में राय पी थॉमस को कहां का चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है? कहां का? पुडुचेरी का। ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर पुडुचेरी। देखिए नेक्स्ट, हाल ही में विश्व विकास सूचना दिवस कब मनाया गया है? कब मनाया गया है? 24 अक्टूबर को हाल ही में विश्व विकास सूचना दिवस मनाया गया है। डी होगा राइट आंसर 24 अक्टूबर। अगला क्वेश्चन है, किस अंतरिक्ष एजेंसी का, किस अंतरिक्ष एजेंसी का ओसिरिस रेक्स स्पेसक्राफ्ट क्षुद्रग्रह बेन्नू की सतह पर उतरा है? किस अंतरिक्ष एजेंसी का? नासा का। ऑप्शन नंबर ए रहेगा राइट आंसर फ्रेंड्स यहां पर नासा। याद रखना आप लोग अच्छे से, नासा। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, चलेगा फिर अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में किस राज्य ने दिनकर योजना का नाम बदलकर किसान सर्वोदय योजना कर दिया है? किस राज्य सरकार ने? गुजरात राज्य की सरकार ने हाल ही में दिनकर योजना का नाम बदलकर किसान सर्वोदय योजना कर दिया है। बी हो जाएगा राइट आंसर गुजरात। नेक्स्ट लेगा, किस देश के वैज्ञानिकों ने प्रोस्टेट कैंसर पर एक शोध के दौरान मानव गले में एक नए अंग की खोज की है? किस देश के वैज्ञानिकों ने? नीदरलैंड के वैज्ञानिकों ने, यानी डी होगा राइट आंसर यहां पर नीदरलैंड। चलिएगा देखिए next, C F O of the year और विजनरी लीडरशिप अवार्ड 2020 से किसको सम्मानित किया गया है? किसको किया गया है? प्रवीर कृष्णा को किया गया है। बी होगा राइट आंसर प्रवीर कृष्णा। प्रवीर कृष्णा याद रखना फ्रेंड्स आप लोग tribal cooperative marketing federation of India के एमडी और सीईओ हैं। देखिए नेक्स्ट, हाल ही में कौन सा शहर बीआरटीएस कॉरिडोर वाला इकलौता शहर बन गया है? बी R T S full form होती है बस रैपिड ट्रांजिट सिस्टम। जी फ्रेंड्स कौन बना है? सूरत बना है, बी होगा राइट आंसर सूरत। नेक्स्ट है, कौन व्यक्ति हाल ही में सीएट टायर के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं? कौन बने हैं? आमिर खान बने हैं जी सीएट टायर के नए ब्रांड एम्बेसडर। डी होगा राइट आंसर आमिर खान। देखिए नेक्स्ट है, किस राज्य की सरकार ने हाल ही में छात्रों के लिए यू राइज पोर्टल लॉन्च किया है? किसने किया है? उत्तर प्रदेश की सरकार ने किया है जी छात्रों के लिए you rise portal launch. B होगा राइट आंसर उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट है, हाल ही में किस राज्य की सरकार ने मान्यता प्राप्त पत्रकारों को पाँच लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा देने की घोषणा की है? तो फ्रेंड्स ये की है उत्तर प्रदेश की सरकार ने, यानी बी होगा राइट आंसर उत्तर प्रदेश। तो फ्रेंड्स ये थे आज के हमारे क्वेश्चंस जो अभी कंप्लीट हो गए हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, सब लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करेंगे। पीडीएफ के लिए आप लोग जल्दी से गुरुकुल अकेडमी के टेलीग्राम को ज्वाइन करेंगे। वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया है, वहां से आप लोग गुरुकुल अकेडमी के टेलीग्राम को ज्वाइन करेंगे और वहां से आप लोग पीडीएफ ले सकते हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, सभी लोग फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने फ्रेंड्स के पास शेयर करेंगे। जो लोग पहली बार यहाँ आए हैं जल्दी से आप लोग फटाफट चैनल सब्सक्राइब करेंगे, साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक करेंगे। तो फ्रेंड्स चलेगा, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।